नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका Poonam Singh Recipes में। और मैं पूनम आज वेज नूडल्स स्प्रिंग रोल की रेसिपी लेकर आई हूँ आप सबके लिए। तो बरसात के मौसम में कुछ न कुछ चटपटा खाने का मन करते रहता है, तो उसी में आज मैं बनाई हूँ वेज स्प्रिंग रोल्स दोस्तों। तो चलिए देखिए कैसे हम बनाते हैं। तो हम ले लिए हैं वन फोर्थ शिमला मिर्च, वन हाफ पीस गाजर काट लिए हैं, एक छोटा सा प्याज काटे हैं और पत्ता गोभी काट लिए हैं थोड़ा सा। और एक दिन पहले हम बनाए थे नूडल्स, तो थोड़ा सा नूडल्स भी रखे हुए थे स्प्रिंग रोल्स में डालने के लिए। तो चलिए हम बनाते हैं इसकी पूरी रेसिपी। तो सबसे पहले हम स्प्रिंग रोल का सीट बनाएंगे दोस्तों। तो स्प्रिंग रोल का सीट बनाने के लिए हम ले लिए हैं सौ ग्राम ऑल पर्पस फ्लोर मैदा ले लिए हैं। इसका स्लरी हम बनाएंगे। हम इसका डो का भी बनाएंगे, लेकिन स्लरी पहले बनाते हैं। इसका हम बनाएंगे स्प्रिंग रोल का सीट जो आता है। तो इसे हमें बिल्कुल पतला घोल तैयार करना है, इसका लम्स बिल्कुल नहीं रहना चाहिए इसमें। तो इसको मिला मिला कर हम अच्छी तरह से घोल बना लेंगे। लेकिन थोड़ा सा लम्स रह ही गया था दोस्तों, तो हम इसको क्या किए थे कि छन्नी की सहायता से, बड़ी छन्नी से हम इसको छान दिए थे कि इसका लम्स बिल्कुल ख़त्म हो गया था। तो देखिए हम इसको अब छान लिए हैं छन्नी में, तो एकदम स्मूथ इसका घोल तैयार हो गया है। अब इधर हम सब्जियों को फ्राई करेंगे। तो तवा हम ले लिए हैं, तवा पे रिफाइंड ऑयल डाल लिए हैं एक सर्विंग एक वन स्पून, और इस पर हम डाल दिए हैं प्याज। तवा पे इसलिए हम फ्राई कर रहे हैं दोस्तों कि इसमें पानी नहीं रिलीज करेगा, ये पानी बिल्कुल इसका उड़ते जाएगा जो फ्राई करेंगे हम, क्योंकि स्टफिंग हमें बिल्कुल ड्राई चाहिए। तो प्याज फ्राई हो गया, इसी में हम सारी सब्जियों को डालकर हल्का सौटे ही करना है हमें, क्योंकि सब्जियां तो फिर स्प्रिंग रोल के साथ पक ही जाएंगी और ये सब्जियां थोड़ी सी क्रंच भी रहेगी। ज़्यादा फ्राई नहीं करना है हमें इसे। इसे हमें सॉफ्ट और क्रंची ही रखना है और तेज़ फ्लेम पर, बिल्कुल तेज़ फ्लेम पर इसे हमें फ्राई करना है। तो देखिए फ्राई हो गया। इसमें अब हम डालेंगे सॉल्ट टेस्ट, स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे, एक चम्मच छोटा वाले चम्मच से लाल मिर्च, आधा चम्मच गोल मिर्च पाउडर, एक चम्मच हम डालेंगे टोमेटो सॉस, एक चम्मच हम डालेंगे चिली सॉस और एक चम्मच हम डालेंगे विनेगर। इससे स्वाद और इन्हेंस होता है फ्रेंड्स। तो सबको डालकर और हम मिला लेंगे इसे अच्छी तरह से।
ज़्यादा देर नहीं भूनना है, नहीं तो फिर सॉस का टेस्ट थोड़ा चेंज हो जाता है ज़्यादा फ्राई करने से। बस इसे केवल मिक्स कर लेना है हमें अच्छी तरह से। अब हम इसमें क्या करेंगे, जो नूडल्स रखे हुए थे उसको डालेंगे और उसको डालकर हमें बस सॉस सब के साथ मिक्स ही कर लेना है, क्योंकि ऑलरेडी नूडल्स पहले से ही फ्राई किया हुआ है। तो ज़्यादा फ्राई करने से ये थोड़ा स्टिकी हो जाएगा, इसलिए हमें इसे सॉफ्ट ही रखना है फ्रेंड्स। तो बस इसे मिला देंगे अच्छी तरह से सारे सॉस और विनेगर के साथ। और इसे हम गैस हम बंद कर दिए हैं ताकि सॉस का स्वाद चेंज नहीं हो। और इसे हम मिला लिए हैं अच्छी तरह से। तो जब तक ये फ्राई हो रहा है फ्रेंड्स, आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए और देखते रहिए Poonam Singh Recipes को। अब हमारे ये नूडल्स फ्राई हो गया है। अब हम क्या करेंगे कि इसका सीट बनाएंगे, स्प्रिंग रोल का सीट। तो हमें तावा को ज़्यादा गर्म नहीं रखना है फ्रेंड्स, हल्का ही गर्म पे इसे इसका सीट बनाएंगे हम। तो घोल देखिए कितना पतला रख लिए हैं, जो स्पॉट स्पॉट आ गया है उसमें हम ऊपर से भी घोल डाल देंगे और डो का भी हम बनाएंगे। तो देखिए सीट बिल्कुल तैयार हो रहा है। दो तीन तरह से इसका सीट बनता है फ्रेंड्स, और किसी रेसिपी में हम आपको दिखाएंगे। और जहाँ फट जाता है वहाँ स्लरी से हम फिर इसको चिपका देंगे ताकि अंदर तेल नहीं एक्स्ट्रा जाए। तो देखिए सीट सारा तैयार हो गया है। अब इसको हम स्लरी से ऊपर से देखिए कैसे कोट कर दे रहे हैं कि जो भी थोड़ा सा फट गया है या सुराख है इसमें सीट में, स्प्रिंग रोल सीट में, वो बिल्कुल उसका गैप भर जाएगा। और हम इसमें स्टफिंग डालेंगे फ्रेंड्स, और डालकर इसको हम लपेट लेंगे, रोल बना लेंगे। रोल बनाने के बाद हम इसके साइड में भी स्लरी लगाकर और इसे अंदर तरफ से इतनी अच्छी, अच्छी तरह से हमें इसे अंदर डाल फोल्ड करना है कि स्टफिंग बाहर नहीं आए और तेल अंदर नहीं जा पाए। तो इसमें देखिए हम इसको कैसे अंदर फोल्ड करके अच्छी तरह से पैक कर दिए। और इसे अब हम तेल गर्म कर लिए हैं, बिल्कुल हॉट ऑयल चाहिए हमें। और उसके बाद थोड़ा सा मीडियम फ्लेम पर कर दें, क्योंकि पाँच से सात मिनट लगता है इसे अच्छी तरह से फ्राई होने में। और बिल्कुल क्रंची ये फ्राई हो जाता है।
एक ऐसे सीट बनता है फ्रेंड्स, वीडियो लंबा होने के चलते और हम दूसरे तरह से आपको नहीं बता पाए। और डो भी हम बना लिए हैं थोड़ा सा ही मैदा का, इसमें एक चम्मच ऑयल डालकर और आधा चम्मच हम छोटे वाले चम्मच से नमक डालकर थोड़ा ही सा डो बनाए थे, आपको वीडियो में नहीं दिखा पाए। और वैसे ही इसका हम पतला रोटी बेल लिए हैं और इस पर हम ऊपर से स्लरी मैदा का जो बनाए हैं वो लगा रहे हैं। और इससे है कि चिपक जाता है अंदर, स्टफिंग भी अच्छी तरह से पैक हो जाता है और बाहर नहीं निकलता है, ना ही एक्स्ट्रा तेल अंदर जा पाता है। तो देखिए कैसे हम इसको फोल्ड कर रहे हैं। ऐसे फोल्ड करने से एकदम बिल्कुल पैक हो जाता है। आप चाहें तो थोड़ा छोटा छोटा भी पूड़ी बनाकर इसका स्प्रिंग रोल तैयार कर सकते हैं। तो देखिए कितना अच्छा तैयार हो गया। तेल गर्म था ही, उसी में हम इसको डालकर और फ्राई करेंगे। उलट पलट कर अच्छी तरह से चारों तरफ से हम सेक लेंगे। बिल्कुल तेज़ आंच पर न सेके इसे, मीडियम टू लो फ्लेम पर धीरे धीरे क्रंची होने तक इसे पकाएं। तो देखिए कितना अच्छा गोल्डन हो गया है, एकदम क्रंच हो गया है ये। और हम इसको एक प्लेट में डालेंगे फ्रेंड्स, और थोड़ा सा ठंडा करेंगे, नहीं तो फिर हाथ जलेगा काटने में। और इसको देखिए इतना क्रंची हो गया है कि थोड़ा सा काटने में भी दिक्कत हो रही है। तो इसको हम अच्छी तरह से काट लेंगे। बड़ा है तो तीन पीस कर दीजिए, छोटा है तो दो पीस ही कीजिए। और देखिए सारा हम काट लिए हैं। आप इसको सॉस, चटनी किसी भी चीज़ के साथ शाम के स्नैक्स के रूप में ले सकते हैं, मज़े से खा सकते हैं। तो देखिए अब हम इसको प्लेटिंग करेंगे आप सबके लिए। तो कितना अच्छा लेयर बाय लेयर क्रंची हुआ है स्प्रिंग रोल। तो रेसिपी कैसी लगी आपको ज़रूर हमें कमेंट करके बताइएगा। आप इसे बनाकर स्टोर भी कर सकते हैं एक हफ्ता के लिए आसानी से, और ये फ्रिज में स्टोर होगा, जब ज़रूरत हो आप इसे फ्राई कर सकते हैं फ्रेंड्स। और दोस्तों के साथ, परिवार के साथ शाम के इवनिंग स्नैक्स के रूप में आप मज़े से गप्पे मार सकते हैं इसको खा खा कर। तो फिर मिलेंगे हम एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, have a nice day.